अब बस किसी भी वाक्त योहू आपल बाकिंग डे ओफिशली शिरू हो गया है जरा इन जारे आपल को देखो पके हुए और रस से भरे तोड़ने के लिए पूरी तरह तैयार ये सब आकर हो क्या रहा है वो लोट आए प्यूरिफुल दिल जो है स्ट्रॉंग भी शेरिंग काइनिस है एजी और माजिक से ही सिंटिकी मेरी दूर्ट दूर्टिकी ये धोस्ती है वक्ती अटेंशन! ये स्वीट अपल एकर्स को ड्रेट है मुझे सारे हुब्स और क्लॉस की यहां जरूरत है आपल जार्क जसायर्क हो जाओ एसे वक्तमी शांत कैसे हो सकती हुँ? वैंपाइर फ्रूट बैत्स होतने है तो अकली ये था पर अगर कर दिया है अगर कौभ उठा है कि आपनि समय दो o va कोई नहीं होगा यह एपलू स्टेट फेर के प्रेड्यूस कॉंपिटिशन में हमारी ओफिशल एंट्री है पता है किसी एपल को इतना बड़ा करने के लिए कितनी महनत की जबुरत होती है एपल जब तुम कुछ बड़ा सूचती हो तो वो सच में बड़ा होता है वो वैंपार बैट इस एपल को किसे किश्मिश की तरह निचोड़ देंगे अगर हम उन्हें समझा दें कि एपल तुम्हारे लिए कितना स्पेशल है तो शायद वो इसे अकेला छोड़ देंगे हाँ जरूर खोशिश करके देखो माफ करना मिस्टर वैंपार बैट मैं बस सूच रही थी कि क्या आप उस बड़ी से एपल से दूर रह सकते हों वैल क्या कहा उन्होंने अम हाँ पर ये ना भी हो सकता है मैं पहली बार किसी वांपार फ्रूट बैट से बात कर रही हूँ वैल मुझे इनकी भाशा समझने में थोड़ा सा वक्त लग सकता है अहां और इस दौरान ये बदमाश और इसके चुटकू दोस मिलकर मेरे प्यारे आपल का सफाया कर देंगे और साथ ही बगीचे के सारे आपल का भी ये वैंपार बैट्स राक्षस है और कुछ नहीं राक्षस? हाँ, शायद तुम कहलाच समझ रही हो नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता चमगादर से लगता है डर सेप सारे खाए ये चमकर वो शायद कभी रुख जाए ठककर दिन भर चलता है ये चकर नहीं है उन्हें कोई परवा, सारे सेप खराब हो जाए बस अपनी दुन में वो सेप खाते जाए देखो मेरी बात सुनो, शायद है तुम्हें गलत पहमी और मैं कुछ ना कर पाओ, मुझे में ही होगी कमी चमगादडों के परिवार भी होते हैं हम पोनीस की तधा ही अब छोड़ों भी बहुत हो भोली, चमगादड होते शैता ही ये पगी जा नहीं इनके खाने की जगा, न सोचे सबको चाहिए क्या नहीं, कभी नहीं और सचाई है यही, ये चमगादड है बिलकुल लालची मैं तुमसे नहीं हूँ सहमत, परिवार की जाने ये कीमत फैलाए बीच दूर तक जब भी चमगादड दिखता है भागो, है बड़े बत्सूरत दराए सबको क्या है हालत मेरे पेडों की खुद ही तुम देखो चमका तड़ोके होने से बड़त मिलती पेडों को अब कैसे मैं भगाओ इनको ना है कोई भी रासता इनसे चुटका रा है पाना मुझको भी लगता है यही चमगादड को होगा जाना बस हो गया इनको भगाना है ना कोई रास्ता है इनसे लड़ना है जुटका रहा हमें पाना है इनसे लड़ना है इनको हमें भगाना है इनसे लड़ना है बहुत हो गया इनको जाना है बस हो गया, इनको भगाना है, ना है कोई रास्ता हमें लड़ना है माफ करना, फ्लटिशाय पर मुझे लगता है कि आपल जाग की बात बिलकुल सही है ये वेंपाया फ्रूट बैट सच में बहुत इंगिनोने होते हैं तो चलो इन्हे भगाए ठाकि ये मेरे बाकी बगीदी को बरबाद न कर सक vapो फ्रूट बैट्स को भगाओ, फ्रूट बैट्स को भगाओ मामः कर ना पर कैसा रहेगा, अगर उन्हें भगाने के बचाए हम उन्हें बगीचे का एक फेस्ता देदे तुम्हारा दिमाग तो ठीकाने पर है ना? वो यहां इसलिए आये है क्योंकि वो भूके हैं अगर हम उन्हें घर बना कर दे दे तो वो तुम्हारे आपल्स नहीं खाएंगे और खुश तीर बात शायद वो बगीचे में तुम्हारी मदद करेंगे वैंपाय अबात्स आपल के बीजो को नहीं खाते और जब वो उन्हें थूपते हैं तो उस जुगा पर आपल्स के नए पेड उपते हैं सुनो फ्लाटरशाय यह सुनने में बहुत अच्छा लगता है पर वो हर एक सेकेंड जो हम उनका घर बनाने में लगाएंगे उस हर सेकेंड में वो मेरे बगीजे को बरबात करते रहेंगे तुम्हें नहीं पता पिछली बात जब यह यहां आये थे तो क्या हुआ था ग्राणी स्मित ने मुझे इतनी कहानिया सुनाई है कि सोचकर भी मेरे द्रोंग तिकड़े हो जाते है ग्राणी स्मित कहती है कि उस साल हमने बगीजे के एक बड़े हिस्से को खो दिया था उन्हें सर्दियों के लिए एपल्स को बचा कर रखना पड़ता था और साइडर का क्या साइडर तो तब भी बना होगा ना एक पूंद भी नहीं साइडर नहीं बना साइडर नहीं बना हमें इन मॉन्स्टर्स को एक कठा करकी यहां से भगाना होगा अभी और अज अगर ग्राणी स्मित आपल ब्लूम और बिग मैक के साथ आपलूस प्रड्यूस कॉंपिटिशन में नहीं गई होती तो वो भी यहीं कहती माफ करना फ्लाटर्शाय पर आपल जैक तो सही कह रही है काश की कोई और तरीका होता जिससे कि हम इने एपल खाने से रोक बाते शायत एक तरीका है तो एक गुड न्यूस है और एक बैड न्यूस गुड न्यूस यह है कि मुझे एक ऐसा जादू मिला है जिसके मदद से वेंपार फ्रूट बैट्स को आपल्स का रस्पी न भुलाया जा सकता है पर इस जादू के काम करने के लिए जरूरी है कि बैट्स का पूरा ध्यान सि जादू का मर below मुझे कंचभ़ा जरू करोंगी मुझे लगता है यह वक्त भी काफी जरूरी है मुझे भी जरूरि के मारे में सोचू कंसे कम कोई पूनी तो साइडर के मारे में सोचू मुझे महफ करना, मुझे नहीं लगता उस चीज को दूर करना जायज है, जो वैंपाय फ्रूट बैट्स को बनाती है वैंपाय फ्रूट बैट्स? मुझे ये बहुत गलत लग रहा है पर अगर हमने असर नहीं किया, तो फिर पोनी विल में किसी के लिए भी आपल्स नहीं बचेंगे क्या ये बात तुम्हें गलत नहीं लगती, फ्रूट शाय? तो अब क्या कहती हो, फ्रूट शाय? तुम उन बैट्स पर अपनी नजर का इस्तमाल करूगी या नहीं? हम, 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 ठीक है, मैं करती हूँ, सही फैसला किया, मैं जानती थी तुम उन गंदे बैट्स की साइड, नहीं लोगी, वो गंदे नहीं है, सब को मेरे तरफ से साइडा, रुक जाओ, रेंबो डैश, पहले पंखो वाले बैट्स को एक जगा इकटा करो, वक बहुत कम है हुआ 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 है शावाश पोनीज, लगता है हमने उन सब को पकड़ लिया है, अब बस तुम्हें इस्तमाल करना है अपनी नजर का, वह मैं क्या तुम्हें पूरा यकीन है कि, ठीक है, मेरा ये करने का बिल्कुल भी मन नहीं है, उमीद है तुम मुझे माफ कर दोगे बढ़िया, आप तुम्हारी बारी ट्वालाइट, ठीक है अब तुम नजरों का इस्तिमाल बन कर सकती हो काम बन गया, ये पता लगाने का बस एक ही तरीका है मेरी फसल बच गई, यूहू, अब हम पूरी सर्दियों में साइड़ भी पाएंगे तुम्हारी मदद के लिए शुक्रिया, तुम्हारे बिना ये मुम्किन नहीं था शुक्रिया की कोई जरूरत नहीं है आपल जाक, मुझे मदद करके खुशी हुई अब बस हमें इस कच्रे को साफ करना है ताकि मैं कल सुबर फिर से आपल्स तोड सकू आपल बकिंग डे टेक टू अब वक्त है उन मीठे रस परे आपल को तोड़ने का मेरे जादू ने काम नहीं किया बेशक तुम्हारे जादू ने काम नहीं किया मुझे लगता है हमें कुछ और आजमाना होगा मैं समझ गई आपल जाक आजाओ पोनीज चलो चल कर उन वेंपार बाट्स को ढूटते हैं एक मिनिट रुको मुझे नहीं लगता मेरे आपल्स का रस चूसने वाले बैट्स यह है पर अगर वेंपार बैट्स तुम्हारे आपल्स नहीं खा रहे हैं तो तो फिर वो कौन है फ्लाटर्शाय तुम जानवरों के मामले में एक्सपर्ट हो क्या तो मंदाजा लगा सकती है वैसा कौन कर सकता है महाफ करना मुझे नहीं पता वेल पता लगाने का फिर एकी तरीका है हमें उसे रंगे हाथों पकड़ना होगा और वो हम सब कैसे करेंगे पहरा देकर रात का सबसे डरावनावात शायद हमें यह काम यही रोगना होगा तुम सबका तो पता नहीं पर मुझे तो बहुत बहुत भोग लगी है ओ, Fluttershy सब ठीक हो जाएगा भूलो मत डालिंग हम सब इसमें एक साथ है सही कहा जब तक हमें से सुल्छा नहीं लेते कोई बगीजे को छोड़कर नहीं जाएगा ठीक है, पॉनीस? ठीक है सब पॉनीस के पास अपने अपने सिगनल्स है ना? अब याद रखना, पिंगी पाई सिगनल का इस्तमाल तभी करना जब तुम्हें कुछ अजीब दिखाएदी समझ गई जब कुछ अजीब दिखाएदी तुम क्या कर रही हो ठीक है, अब सब लोग अलग-अलग हो जाओ हम सब बगीचे में एक-एक लाइन की तलाशी लेंगे मेरे एपल्स को बर्बाद करने वाला वो जो कोई भी हो उसे यही कहीं होना चाहिए मुझे कुछ अजीब महसूस हो रहा है बहुत ही ज्यादा अजीब वो एपल कितना मीठा और रस्परा लग रहा है वो क्या था? अजीब है वक्त है पूली सिगनल इस्तमाल करने का कौन है वहाँ ओ वेल मुझे उस आस्मान में उर्ती हुई परचाई के बारे में फिक्र करने की बेलकल सरुरत नहीं यह शायद सरुरत है मुझे जाकर देखना चाहें कि रेंबुटाश क्या कर रही है कौन है वहाँ जवाब दो मुझे वरना पच्टा होगे ठीक है जैसा तुम चाहो ये लो और ये भी ये लो अब तुम तुम एक स्केर क्रो आपल जैक क्या बात है अजीब चीज़ फ्लाटरशाय यूहू फ्लाटरशाय वो फ्लाटरशाय नहीं है वो तो फ्लाटर बैट है हमें उसे वहाँ सर नीचे उतारना होगा हमारी प्यारी फ्लाटरशाय प्लीज नीचे आजाओ और वेंपार मैट बनना बंद कर दो Fluttershy, ये मैं हूँ, Rainbow Dash तुम ये बैट होने का नाटक बंद करके नीचे क्यों नहीं उतरती शाहिद हमें उसके नीचे उतरने का अंतजार करना चाहिए Fluttershy आ रही है, अपनी जान बचा कर भागो Pinky Pie, शान्त हो जाओ, देखा, वो वापस आ गई है अपनी डाल पर वो बस मौका देख रही है, सही वक्त पर हमला करने का Pinky Pie, बैट्स पोनीज नहीं खाते, वेंपार बैट्स भी नहीं पर शायद वेंपार, पोनीज, दूसरी पोनीज को खाती होंगी, मैं कोई खत्रा मोलने ही लेने वाली आखिर ये हुआ कैसे, मुझे ये बिल्कुल समझ नहीं आ रहा मुझे लगता है ये हमारी वज़ा से हुआ है हमारी गलती, और तुम्हें ऐसा क्यों लगता है ठीक है, तो ये मैं हूँ, ये बैट्स है और ये है फ्लटर्शाय, अपनी नजर का इस्तेमाल करती हुई जादू का असर बैट्स पर कुछ इस तरह होना चाहिए था पर लगता है किसी तरह जादू उल्टा पड़ गया इसने वेंपार फ्रूट बैट्स की आप्ल्स खाने की इच्छा को खतम कर दिया और इस इच्छा को फ्लटर्शाय में ट्रांसफर कर दिया कम ओन, हमें जादू को उल्टा करके सब कुछ ठीक करना है हो तो फिर हम किसका इंतिजार कर रहे हैं चलो चल कर फ्लटर्शाय को बजाते हैं इससे पहले वह में खा जाए सबहल के उस बैट का पीछा करो मुझे यकीन नहीं हो रहा हमने उसे खो दिया ओ फ्लटर्शाय कहा हो तुम सबहल कर अगर वो ऐसा करती रही तो हमारी सारी फसल बर्बाद हो जाएगी मुझे उसकी परवाह नहीं मुझे बस मेरी दोस्त वापस चाहिए हमें वो कभी नहीं मिलेगी अगर हमने उसे घेर कर पकड़ा नहीं ता कि मजातों को उल्टा करूं वो वहां है वो उड़ गई इससे कोई फाइदा नहीं हो रहा अब उससे पकड़ने का एक ही तरीका है हम उसे अपने पास आने के लिए किसी चीज का लालस देते हैं पर अगर हम उसे अपने करीब ले भी आए तो क्या हम उसे उतनी देर तक रोब पाएंगे जितनी दे तुम जादू को उल्टा कर सको काशा फ्लटेशाय से फ्लटेबैड पर अपनी नजर का इस्तिमाल करवा पाती यह हुई ना बात ओके चलो चल कर अपनी दोस्कों वापस लाते हैं एक्शन स्टेशन्स अपलूसा स्टेट फेर में जीतने वाले आपल का सफर यही तक था क्या वो आ रही है मैं कहा हूँ है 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 तुम थीक हो गई पर मुझे हुआ क्या था तुम एक वेंपार पोनी में बदल गई थी और पोनीस को खाने की कोशिश की बिलकल भी नहीं नहीं थी हां हां मतलब थी कि हां मतलब नहीं थी हां तूम थी पर मैंने पोनीस को खाने की कोशिश की हां मैंने की नहीं ती मले 사riı ऑ्म पर मुझे माफ कर दो कि मेने पहले तुम्हारी बात नहीं मानी और बोलना मत अब तुम है वो बीज मिलेंगे जो और भी पड़े और बहतर आपल दुगाएंगे क्या इसका मतलब भही है जो मैं सोच रही हूँ हाँ और भी जादा साइडर यह है वू ओके मैंने जादू के बारे में लिख दिया है फ्लटरशाय बैट में बदल गई थी फिर उसके लिए घर बनाया और ध्यान रहे कि तुम यह भी लिखो कि कैसे मेरा जल्दबाजी में लिया हुआ फैसला गलत साबित हो गया और हमें कभी भी वो काम नहीं करना चाहिए जिसके लिए हमारा दिल राज हीना हो कभी-कभी हमारी करीबी दोस्तों को भी कहना पड़ता है नहीं और अब क्यों ना हम अपनी पकी दोस्ती का जश्न मनाए एक अच्छे पके हुए और रस्बरे आपल के साथ पीछे हट जाव मैं इसका रस पीना चाहती हूँ मैं अली हमारी कि दोस्ती का जाव मैं तोस्ती के अच्छे मैं यहीं